नमस्कार, iStudy में आप सभी का स्वागत है। आ, सबसे पहले उन सभी लोगों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं जो BPSC की 60वीं से 62वीं परीक्षा में सफल हो गए हैं, और वे लोग जिनका रिजल्ट नहीं हो पाया है, आ, आप लोग भी, आ, मेहनत और आत्मविश्वास के साथ लगे रहिए, आप लोगों का भी अगली बार रिजल्ट हो जाएगा। तो इसमें जिन लोगों का रिजल्ट नहीं हुआ है तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग धैर्य बनाए रखिए और उसी मेहनत के साथ और उसी आत्मविश्वास के साथ लगे रहिए, आपका भी रिजल्ट होना तय है। आज इस वीडियो में गाँधी जी पर चर्चा करूंगा, चूँकि आप सभी लोगों ने इस टॉपिक पे वीडियो बनाने की डिमांड की थी, तो इसलिए ये जो टॉपिक है वो हाई डिमांड में चला आया था और समय नहीं मिल पा रहा था, तो इस वजह से वीडियो नहीं बन पा रहा था। आज हमने इस पे चर्चा कर दिया है और आप सभी के लिए ये उपस्थित है। तो इस वीडियो में गाँधी जी पर चर्चा करूंगा और बताऊंगा कि कैसे इससे संबंधित जो तथ्य है उसको याद रखना है और परीक्षा में लिखना है, क्योंकि गाँधी जी के बारे में 20 मिनट या 30 मिनट के वीडियो में चर्चा करना बहुत ही मुश्किल है। गाँधी जी को पढ़ना, गाँधी जी को समझना और गाँधी जी के बारे में लिखना ये मुश्किल काम है, आसान नहीं है। तो किन-किन बिंदुओं पे चर्चा करूं ताकि छोटे से वीडियो में, आ, हम उन तथ्यों को याद कर लें जो हमारे परीक्षा में काम आ जाएं और एक बेहतर आंसर राइटिंग हो सके, तो उसी पे चर्चा करूंगा। तो गाँधी जी से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं वो, अ, वर्ण और जाति पे पूछे गए हैं, सामाजिक सांस्कृतिक विचार पूछे गए हैं। तो एक तरीके से कुछ पहलुओं पे अगर चर्चा कर ली जाए तो गाँधी जी पे लिखा जा सकता है। तो इसी कड़ी में गाँधी जी पे हम इस वीडियो में सत्याग्रह पे चर्चा कर लेते हैं, सत्याग्रह, सर्वोदय पे चर्चा कर लेते हैं, वर्ण और जाति पे चर्चा कर लेते हैं, वर्ण और जाति पे चर्चा कर लेते हैं। उसके बाद अहिंसा पे चर्चा कर लेते हैं, अहिंसा के बारे में। उसके बाद एक ट्रस्टीशिप पे, ट्रस्टीशिप पे चर्चा कर लेते हैं। तो इन, इन टॉपिक पे चर्चा कर लेने के बाद आपके पास अगर कोई प्रश्न हो तो ज़रूर पूछिएगा, कमेंट बॉक्स में भी पूछ लीजिएगा या व्हाट्सअप भी कर दीजिएगा, अगली बार उन पे भी चर्चा कर दूंगा ताकि कोई कन्फ्यूज़न न रहे। तो सबसे पहले सत्याग्रह पर चर्चा करते हैं कि सत्याग्रह में गाँधी जी के लिए किन-किन बातों को ध्यान रखना आवश्यक है। सत्याग्रह के बारे में अगर हम देख लें तो सत्याग्रह पर अगर जब हो तो इस गाँधी जी से संबंधित जो, जो उनके जो दर्शन हैं वो बहुत ही मतलब बहुत बड़ा है, हम बहुत छोटे में इनको इस टॉपिक को समझते हैं। तो सत्याग्रह के बारे में अगर सवाल पूछा जाएगा तो ध्यान रखिएगा कि इसका जो इंट्रोडक्शन है वो कोई सर्वमान्य गाँधी जी पे अगर आप कोई एक फॉर्मेट में इंट्रोडक्शन तैयार करके जाएंगे तो हो सकता है कि वो मैच ना करें। अगर हम सत्याग्रह पे इंट्रोडक्शन बना लें तो हो सकता है अगर अहिंसा पे पूछ दे या वर्ण और जाति पे पूछ दे तो वहाँ पे वो सूट नहीं करेगा, वो मैच ही नहीं करेगा। तो आपको एक ऐसा इंट्रोडक्शन बनाना होगा जो सभी में खप जाए। तो आप अपने तरीके से इंट्रोडक्शन बनाइएगा इस पर। अगर हम देख लें तो उस तरीके से भी चर्चा कर लेंगे। गांधी जी जनवरी 1915 में भारत आ गए थे और भारत आने के बाद गांधी जी अपने जो उनके गुरु थे गोखले, उनकी सलाह पे भारत भ्रमण किया और भारतीयों की समस्या को जानने समझने का प्रयास किया। उसके बाद चंपारण सत्याग्रह का जोड़ दीजिएगा, ताकि सफल जो जो सत्याग्रह का प्रथम सफल प्रयोग जो भारत में था वो चंपारण में ही था, जो बिहार की धरती से हुआ है, तो उसको देख लीजिएगा। लेकिन एक सर्वमान्य जो भूमिका होगी, एक सर्वमान्य अगर भूमिका को देखें कि कुछ एक या दो पॉइंट अगर याद हो तो भूमिका में एक ऐसे जोड़ दें तो लिख दीजिएगा कि गांधी जी भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के या भारत के महान आदर्श थे, महान आदर्श थे और इन्हें राष्ट्रपिता भी कहा गया है। या राष्ट्रपिता महात्मा गांधी भारत के महान व्यक्तित्व थे, महान आदर्श थे। उसके बाद लिखिए कि गांधी जी का जो जीवन दर्शन है वो सैद्धांतिक और व्यवहारिक रूपों में विभाजित न होकर, जो सैद्धांतिक है, सैद्धांतिक और व्यवहारिक, व्यवहारिक रूपों में विभाजित न होकर एक दूसरे का पूरक था, कंप्लीमेंट था। सैद्धांतिक और व्यवहारिक रूपों में विभाजित न होकर एक दूसरे का कंप्लीमेंट था, पूरक था। गांधी जी का जो व्यवहार था वो उनके विचारों पर ही आधारित था। गांधी जी का जो व्यवहार था वो उनके विचारों पर आधारित था। ऐसा नहीं कि उनका जो सिद्धांत था वो अलग था और जो व्यवहार था वो अलग था। तो गांधी जी का जो जीवन था वो, गांधी जी का जो व्यवहार था वो उनके विचारों पर आधारित था। और, और आगे एक लाइन जोड़ दीजिएगा कि गांधी जी अपनी जो विचार थे और उनका जो नेतृत्व था उसकी वजह से वो भारतीय चेतना के केंद्र बिंदु थे। अपने विचारों एवं नेतृत्व क्षमता के कारण गांधी जी भारतीय चेतना के केंद्र बिंदु थे। तो अगर ये पॉइंट अगर याद रहे तो इंट्रोडक्शन में डालने में आसानी हो जाएगी। किसी भी तरीके से कोई सा भी प्रश्न पूछ दे गांधी जी से रिलेटेड, तो ये एक सर्वमान्य इंट्रोडक्शन उन पे लिखा जा सकता है। तो ये ध्यान में रखिएगा, क्योंकि एक इंट्रोडक्शन तो इसमें होगा नहीं, तो इसीलिए मैंने ये बता दिया कि एक ऐसा इंट्रोडक्शन हो जो हर जगह मैच कर जाए। तो इतना आप लोग लिख दीजिएगा। अब आते हैं सत्याग्रह पे। सत्याग्रह पे सत्याग्रह पे। तो सत्याग्रह के बारे में आपको बताना है कि गांधी जी सर्वोदय समाज की स्थापना के लिए पवित्र साधनों की बात करते हैं या पवित्र साधनों को स्वीकार करते हैं। गांधी जी सत्याग्रह, अ, सर्वोदय समाज की स्थापना के लिए पवित्र साधनों की, पवित्र साधनों को स्वीकार करते हैं, जिनमें सत्याग्रह एक प्रमुख साधन था। सत्याग्रह प्रमुख साधन था। अब हम सत्याग्रह के बारे में बताएंगे कि सत्याग्रह क्या है। तो ये बता दीजिएगा कि अहिंसा, सत्य पर आधारित अहिंसा के माध्यम से बुराई का विरोध करना ही सत्याग्रह है। सत्य पर आधारित अहिंसा के माध्यम से बुराई का विरोध करना ही सत्याग्रह है, या अहिंसा के माध्यम से, आ, बुराई का विरोध करना ही सत्याग्रह है। ये लिख दीजिएगा। गांधी जी ये भी कहते थे कि गांधी जी के अनुसार सत्य का अंश, सत्य का अंश प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में विद्यमान रहता है और इस सत्य की अनुभूति कराई जा सकती है। गांधी जी के अनुसार सत्य का अंश प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में विद्यमान रहता है और इस सत्य की अनुभूति कराई जा सकती है। उसके बाद आप लिखिए कि गांधी जी, यही वजह है कि गांधी जी बुराई का विरोध करने के लिए, आ, व्यक्ति के या दुराचारी या पापी के लिए हृदय परिवर्तन की बात करते हैं। हृदय परिवर्तन, जब भी सत्याग्रह से संबंधित शब्द, अ, सवाल आए तो ये शब्द याद रखिएगा, हृदय परिवर्तन। तो गांधी जी किसका हृदय परिवर्तन, यानी जो पापी है, जो अत्याचारी है, जो अन्यायी है, उसके हृदय परिवर्तन की बात करते हैं। गांधी जी का मानना ही था कि सत्य का अंश प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में मौजूद रहता है और इस, अ, जो सत्य का जो अंश है उसकी अनुभूति कराई जा सकती है। यही वजह है कि गांधी जी अत्याचारी या पापी के हृदय परिवर्तन की बात करते हैं। अब लिखिए कि गांधी जी ये भी कहते हैं कि जैसे ही अत्याचारी या पापी को इस बात का एहसास होता है या इस सत्य के अंश की अनुभूति होती है, वो बुराई का परित्याग कर देता है। जैसे ही पापी को सत्य का अंश या इस सत्य के अंश की अनुभूति होती है, वैसे ही वह बुराई का परित्याग कर देता है। तो इतना लिखिए। अब थोड़ा उसमें जोड़िए कि ये जो बुराई है, कि यहाँ पे विरोधी को डांटने की, डांट कर, अपमानित कर या दुखी करने की बजाय स्वयं को दुख या कष्ट में डाल के विरोधी पर विजय प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। यही हृदय परिवर्तन की बात गांधी जी करते हैं। उसके बाद आगे के लाइन में ये लिख दीजिए कि गांधी जी के अनुसार हृदय परिवर्तन के माध्यम से ही, हृदय परिवर्तन के माध्यम से ही असत्य पर आधारित बुराई, असत्य पर आधारित बुराई या असत्य के विरोध में सत्य का आग्रह, सत्य का आग्रह, सत्य का आग्रह। हृदय परिवर्तन के माध्यम से ही असत्य पर आधारित विरोध, असत्य पर आधारित बुराई या विरोध के लिए सत्य का आग्रह किया जा सकता है। यानी असत्य पर आधारित बुराइयों को हटाने के लिए या उसके विरोध में सत्य का आग्रह किया जा सकता है। अब एक लाइन और जोड़िए कि यहाँ पे सत्याग्रही का कर्तव्य, चूंकि वो कर्तव्य गांधी जी ने ही बताया है, तो यहाँ पे सत्याग्रही का कर्तव्य है, प्रत्येक सत्याग्रही का कर्तव्य है कि वह जो प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति में, प्रत्येक व्यक्ति के भीतर मौजूद सत्य की अनुभूति को उजागर करे। लेकिन इसके लिए सत्याग्रही में पर्याप्त मात्रा में आत्मबल और निस्वार्थ भावना का होना आवश्यक है। सत्याग्रही में आत्मबल और निस्वार्थ भावना का होना आवश्यक है। तो ये पैरा हो गया। अब हम कुछ जो सत्याग्रह है उसकी, उसका जो, उसकी जो विशेषताएं हैं उसको देखने का प्रयास करते हैं कि सत्याग्रह की क्या विशेषताएं हैं या सत्याग्रही की क्या विशेषताएं हैं। तो इसमें आप लिखिए कि जो सत्याग्रही है वो उसमें सत्य, सत्य पर दृढ़तापूर्वक चलने वाला होना चाहिए। सत्य के मार्ग पर निरंतर दृढ़तापूर्वक चलना या चलने वाला वो होना चाहिए। दूसरा कि उसे ईश्वर में अटूट आस्था होनी चाहिए। सत, प्रत्येक सत्याग्रही को ईश्वर में अटूट आस्था होनी चाहिए। तीसरा डाल दीजिए कि सत्याग्रही को आत्मसंयमित होना चाहिए। आत्मसंयमित, आत्मसंयमित। उसके बाद सत्याग्रही को आत्मबल से युक्त होना चाहिए। आत्मबल से, आत्मबल से युक्त होना चाहिए। और सत्याग्रही को आत्म अनुशासित होना चाहिए। सत्याग्रही को आत्म अनुशासित होना चाहिए।
उसके बाद मन, वचन और कर्म से अहिंसक होना चाहिए। यही गांधी जी के अहिंसा का दर्शन है। तो मन, वचन और कर्म, मन, वचन और कर्म से अहिंसक होना चाहिए। तो यही इतना आप छह विशेषताएं लिख लीजिएगा, जरूर से पॉइंट वाइज दिखा दीजिएगा। जब भी सत्याग्रह आ जाए तो सत्याग्रह में इन चीज़ों को दिखाइए, या आप किसी ऐसे में भी दिखा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप गांधी जी को सिर्फ इतना ही तक सीमित करके रखें। तो ये ये होना चाहिए। जब भी आपको लगे कि समाज में विरोध टाइप का कोई टॉपिक आ जाए तो सत्याग्रह की भावना को उसमें जोड़ सकते हैं और सत्याग्रही की ये विशेषता बता दीजिए। तो ये इतना विशेषता हो गया। इसके बाद उल्लेख कर दीजिए कि इस प्रकार गांधी जी ने अपने जो उनकी, उनका जो जो हिंद स्वराज है, हिंद स्वराज है, तो हिंद स्वराज्य में गांधी जी सत्याग्रह के लिए ग्यारह मार्ग बताते हैं, जिनमें असहयोग है, सविनय अवज्ञा है, जो आपके लिए जो आपको पढ़ना भी है उसी का नाम लिख दीजिए कि असहयोग, सविनय अवज्ञा, हड़ताल, धरना, अनशन इत्यादि का मार्ग बताए हैं। उन्होंने सत्याग्रह की कुछ मार्ग बताए हैं, ग्यारह मार्ग हिंद स्वराज में उन्होंने बताए हैं, जिनमें से कुछ की आप चर्चा कर दीजिए। उसके बाद इसको थोड़ा हिस्ट्री से भी जोड़ लीजिए, क्योंकि अगर कोई BPSC का अभ्यर्थी अगर मेंस में लिखता है तो इसके कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी दिखाए, ना कि सिर्फ आदर्शवादी बातें हों। आदर्शवादी बातों के अलावा गांधी जी का जो कुछ, जो इस पे जो आंदोलन रहा है उसके बारे में चर्चा कीजिए, जिसमें बिहार में सबसे पहले चंपारण सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह के बारे में दिखा दीजिए, या अगर समय कम हो तो एक एक लाइन में लिख दीजिएगा चंपारण सत्याग्रह के बारे में। इसमें ये जरूर उल्लेख कीजिएगा कि भारत में गांधी जी ने बिहार में ही सर्वप्रथम सत्याग्रह का सफल प्रयोग चंपारण में किया था, ये दिखा दीजिए। उसके बाद असहयोग आंदोलन में दिखा दीजिए, असहयोग, असहयोग आंदोलन में दिखा दीजिएगा। उसके बाद सविनय अवज्ञा में दिखा दीजिए, सविनय अवज्ञा, व्यक्तिगत सत्याग्रह में दिखा दीजिए। इन सब में चंपारण सत्याग्रह के कुछ जो गांधी जी का जो व्यवहारिक जो पहलू रहा है उसके बारे में भी चर्चा कर दीजिए, लेकिन समय के अनुसार। ऐसा नहीं कि चंपारण पे ही खूब लंबा खींचते चले गए तो समय और आउट हो जाएगा। एक एक दो दो लाइन में सत्याग्रह के जो एग्जाम्पल है, गांधी जी ने इन आंदोलनों के जरिए सत्याग्रह का प्रयोग किया है, तो ये इस पर आप लिख लीजिए। उसके बाद अब आ जाइए कंक्लूजन पे। इतना लिखने के बाद अब कंक्लूजन पे आइए कि इस प्रकार स्पष्ट है कि सत्याग्रह एक अहिंसक क्रांति है। अब देखिए इसी सत्याग्रह में अब हम अहिंसा को थोड़ा डिफाइन करते हैं। अहिंसा चूंकि एक प्रश्न में पूछा भी गया है सत्याग्रह और अहिंसा को जोड़ के, तो थोड़ा अहिंसा पे आप विस्तार से बताइए कि इस प्रकार सत्याग्रह एक अहिंसक क्रांति है जिसमें हृदय परिवर्तन के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन की बात गांधी जी करते हैं। क्या है? अहिंसक क्रांति है, अहिंसक क्रांति है। इस प्रकार सत्याग्रह एक अहिंसक क्रांति है जिसमें गांधी जी हृदय परिवर्तन के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन की बात गांधी जी करते हैं। उसके बाद थोड़ा ये बताइए कि यहाँ पे अहिंसा का आशय, अहिंसा का <coughs> सॉरी अहिंसा का आशय जरूर बता दीजिए कि अहिंसा का आशय कायरता नहीं है। अहिंसा का आशय कायरता, अहिंसा का आशय कायरता नहीं है। यहाँ अहिंसा के माध्यम से हम प्रतिकार लेते हैं, अहिंसा के माध्यम से हम प्रतिकार, मतलब बदले की जो भावना है वो नहीं है। अहिंसा के माध्यम से ही हम जो पापी है उस पर विजय प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। तो ये लिख दीजिएगा। उसके बाद लिखिए कि इस प्रकार सत्याग्रही को अहिंसा में अटूट आस्था होती है। सत्याग्रही को चूंकि कायरता जब हो जाएगी तो यही माना जाएगा कि कायरों की तरह है, लेकिन हम अहिंसा के माध्यम से सत, जो पापी है उसका हृदय परिवर्तन करते हैं। तो ये जरूर बताइएगा कि अहिंसा का तात्पर्य कायरता से नहीं है। यहाँ पे अहिंसा का तात्पर्य सत्य के मार्ग या सत्य के रास्ते से जो पापी है उसके हृदय परिवर्तन की बात या बुराई पर विजय प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। इस प्रकार, या उसके बाद लिख दीजिएगा कि सत्याग्रह सत्य में सत्य में अटूट आस्था रखने का दर्शन है। सत्याग्रह सत्य में अटूट, सत्य और अहिंसा में अटूट आस्था रखने का दर्शन है। और इस दर्शन को, इस दर्शन को गांधी जी के जो समकालीन नेता थे, जिसमें बाबा साहब अंबेडकर थे, आचार्य जो कृपलानी थे वे थे, राम मनोहर लोहिया थे, विनोबा भावे थे, उसके बाद जय जयप्रकाश नारायण भी थे। तो इन सबों का नाम लिख दीजिएगा। खान अब्दुल गफ्फार खान भी थे, खान अब्दुल गफ्फार खान, इन सभी लोगों का नाम लिखिए। उसके बाद कुछ विदेशी नेता जिन पे गांधी जी के सत्याग्रह का प्रभाव था उसका भी नाम लिखिए, जिनमें अगर आप देखें तो दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में नेल्सन मंडेला थे, जिन्होंने दक्षिण अफ्रीका के स्वतंत्रता आंदोलन में गांधी जी के सत्याग्रह पद्धति का सफल प्रयोग किया।
उसके बाद अमेरिका में मार्टिन लूथर किंग जूनियर थे, उन्होंने भी अमेरिका में सत्याग्रह का प्रयोग किया। तो इस प्रकार स्पष्ट है कि सत्याग्रह सत्य और अहिंसा पर आधारित एक दर्शन है, जिसका, आ, जिसका, आ, जो आज भी, आज भी, आ, जिसका, जिसका, आ, जो प्रयोग है, अनुप्रयोग है, आज भी किया जाता है। तो इस तरीके से सत्याग्रह पे अपनी बात को ख़त्म करना है। यही गांधी जी का सत्याग्रह है। अब सर्वोदय को देखते हैं। अगर सत्याग्रह पे आ जाए तो एक बार फिर से मेन मेन पॉइंट देख लीजिए कि क्या-क्या होना चाहिए। जैसे सत्याग्रह के बारे में हमने आप इंट्रोडक्शन लिख दीजिएगा, वही सिद्धांत और व्यवहार एक दूसरे के पूरक रहे हैं, है ना। एक भूमिका लिख दीजिएगा, भूमिका। उसके बाद सत्याग्रह का तात्पर्य बता दीजिएगा। सत्याग्रह का तात्पर्य कि, अ, जो पवित्र साधनों को सर-, सर्वोदय समाज की स्थापना के लिए गांधी जी पवित्र साधनों की बात करते हैं, इन्हीं पवित्र साधनों में सत्याग्रह है। सत्याग्रह का तात्पर्य बता दीजिएगा। उसके बाद अगले पैरा में जो, अ, सत्याग्रही की विशेषताएं थी, मतलब इस पैरा को वहाँ तक खींचते खींचते जो पापी है उसके हृदय परिवर्तन तक लेके चले जाना है और सत्याग्रही का जो कर्तव्य है वहाँ तक लेके चले जाना है। उसके बाद सत्याग्रही या सत्याग्रह की विशेषताएं लिख दीजिएगा, जो विशेषताएं हैं वो लिख दीजिएगा। विशेषताएं, अगर विशेषता भी याद रहे तो बहुत अच्छे से इसको लिखा जा सकता है। उसके बाद हिंद स्वराज की भी चर्चा कर दीजिएगा, हिंद स्वराज, हिंद स्वराज्य। उसके बाद कुछ एग्जाम्पल डाल दीजिएगा जिसमें चंपारण हो गया, असहयोग आंदोलन हो गया, सविनय अवज्ञा आंदोलन हो गया, नमक सत्याग्रह हो गया, आ, उसके बाद जो, आ, व्यक्तिगत सत्याग्रह है वो हो गया। इन सब में गांधी जी के सत्याग्रह का कुछ एग्जाम्पल डाल दीजिएगा, कुछ विशेषताएं डाल दीजिएगा, जो, जो विदेशी लोग थे उनके बारे में चर्चा कीजिए, जिसमें नेल्सन मंडेला का नाम जरूर लिखिएगा, मार्टिन लूथर किंग जो थे उनका नाम लिख दीजिएगा, मार्टिन लूथर किंग द्वितीय, उन्होंने भी अमेरिका में जो, जो, जो लोक आं-, जो लोक सेवा टाइप का जो एक आंदोलन था उसमें उन्होंने सत्याग्रह का सफल प्रयोग किया था। उसके बाद मतलब, अ, मंडेला और, अ, मा-, अ, मंडेला और मार्टिन लूथर का नाम डाल दीजिएगा। उसके बाद अहिंसा का तात्पर्य बताइएगा कि अहिंसा, अहिंसा को उसमें जोड़ दीजिएगा। बता दिया कि उसका मतलब कायरता से नहीं है, ये अंतर स्पष्ट करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद लास्ट में एक दो लाइन में आप एक निष्कर्ष डाल दीजिएगा। तो यही इतना सत्याग्रह पे आपको मटेरियल, आपको कंटेंट तैयार करके रखना है, इसी पे आंसर लिखा जाएगा। अब सर्वोदय पे चर्चा करते हैं।
सर्वोदय को हम लोग देखते हैं कि सर्वोदय <clears throat> को अपने एग्जाम में कैसे लिखना है। सर्वोदय भी तो सर्वोदय सबसे बड़ा इनका, सर्वोदय का ही सिद्धांत है इनका, जो, जो सबसे बड़े, आ, सबसे बड़ा है। इसी सर्वोदय, आ, को हम परीक्षा के परि-, परिप्रेक्ष्य से पढ़ते हैं। एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि गांधी जी का जो शब्द है, परीक्षा में कभी भी <clears throat> कभी भी गांधी मत लिखिएगा, कभी भी गांधी मत लिखिएगा। इस गांधी शब्द का इस्तेमाल कोई लेखक अपने किताबों में कर सकता है, कोई पत्रकार अपने आर्टिकल में कर सकता है, कोई एंकर अपने न्यूज़ में कर सकता है, या कोई यूट्यूब में कर सकता है, लेकिन आपको परीक्षार्थी के रूप में गांधी शब्द के आगे जी जोड़ देना है। हमेशा गांधी जी ही लिखिएगा, क्योंकि आपको तो आदर भी प्रकट करना है, तो गांधी जी शब्द का इस्तेमाल कीजिएगा, गांधी जी शब्द का जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, जी जरूर लगाइएगा। अब सर्वोदय को देखते हैं। सर्वोदय, तो सर्वोदय लिखने से पहले इस शब्द के बारे में आपको बता देना है। इसी शब्द में सर्वोदय का आशय निहित है। देखिए कैसे, सर्वोदय को दो भागों में बांट देना है, सर्व और उदय, सर्व और उदय, सर्वोदय। अब देखिए सर्व का हो गया, सर्व मतलब सभी का, <clears throat> सभी का और सभी प्रकार से, सभी का सभी प्रकार से, सभी प्रकार से। और उदय का मतलब हो गया उत्थान, उत्थान या कल्याण, उत्थान या कल्याण। यही सर्वोदय का आशय है और इसी पे आपने आंसर को डिस्क्राइब कर देना है। जब भी इसका इंट्रो टाइप का भी हो तो ये ऐसे लिख दीजिएगा, इंट्रो में तो वही लिखिएगा जो सत्याग्रह के पहले मैं बताया था। अब बताइए कि सर्वोदय दो शब्दों से बना है, सर्व और उदय। सर्व जो सर्व है, सर्व का आशय है सभी प्रकार से, सभी का सभी प्रकार से, जबकि उदय का आशय है उत्थान या कल्याण। इस प्रकार सर्वोदय का आशय हो गया सभी का सभी प्रकार से उत्थान या कल्याण। यहाँ सभी का, सभी का मतलब स्त्री भी हो गए, पुरुष भी हो गए, अमीर भी हो गए, गरीब हो गए, गरीब भी हो गए। और सभी प्रकार से मतलब उनका सामाजिक रूप से, उनका आर्थिक रूप से, उनका राजनीतिक रूप से, उनका धार्मिक रूप से, उनका नैतिक रूप से उत्थान। तो यही सर्वोदय में बता देना है कि इस प्रकार सर्वोदय का जो तात्पर्य है वो सभी का, सभी पक्षों, सभी का, सभी प्रकार से सर्वांगीण उत्थान या सर्वांगीण कल्याण, यही सर्वोदय है।
तो यहाँ पे सर्वोदय का बता देना है, सभी का में भी बता देना है कि सभी का तात्पर्य हो गया कि अमीर, गरीब, स्त्री, पुरुष और सभी प्रकार से का तात्पर्य हो गया कि उनका आर्थिक, उनका सामाजिक, उनका नैतिक, राजनीतिक, धार्मिक रूप से उत्थान। तो ये सर्वोदय में इतना बताना है आपको। फिर बताइएगा कि सर्वोदय का जब तात्पर्य बता दीजिएगा, फिर बताइएगा कि यहाँ पे किसी भी प्रकार से धर्म, लिंग, जाति इत्यादि या वर्ग, समुदाय इत्यादि के आधार पे भेदभाव से मना है, भेदभाव से मना ही है। गाँधी जी का यही तो है। और आगे में ये बता दीजिएगा कि यहाँ जो गरीब है उसके उत्थान का आशय भौतिक उत्थान से है, जबकि अमीर के उत्थान का आशय उनका नैतिक या आध्यात्मिक तरह से है। उन गरीबों का जो है वो भौतिक उत्थान से है और अमीरों का नैतिक या आध्यात्मिक उत्थान से है। ये इतना बता देना है। अब सर्वोदय के, सर्वोदय के, आ, कुछ दो आयाम बताने हैं सर्वोदय के बारे में, या सर्वोदय की दो प्रमुख विशेषताएं जिसकी गाँधी जी चर्चा करते हैं, जिसमें सबसे पहला यही है कि वो श्रम की महत्ता पर, श्रम की महत्ता पर बल देते हैं। गाँधी जी का कहना है कि, अ, सर्वोदय समाज में सभी लोग श्रम करें ताकि उनका आर्थिक विकास सुनिश्चित किया, किया जा सके और वे पर निर्भर न रहें। यानी गाँधी जी सर्वोदय समाज में श्रम की महत्ता को स्वीकार करते हैं। उनका कहना है कि सभी समाज के सभी व्यक्तियों को श्रम करना चाहिए ताकि किसी के ऊपर <coughs> आर्थिक रूप से निर्भर न रहें और हमारी जो परनिर्भरता है वो समाप्त हो सके। यानी गाँधी जी श्रम की गरिमा को स्वीकार करते हैं। उसके बाद जो दूसरी विशेषता है कि गाँधी जी नाई और वकील, चूंकि उनका शब्द है तो आप उनको उन्हीं के नज़रिए से देखिएगा। गाँधी जी नाई, नाई और वकील, गाँधी जी नाई और वकील के श्रम की महत्ता समान रूप से स्वीकार करते, करते हैं। इनका जो श्रम है, इनका जो श्रम है उसकी महत्ता या गरिमा समान रूप से स्वीकार करते हैं। यानी इन दोनों का जो, जो, जो श्रम की कीमत है, श्रम की कीमत और महत्ता को समान रूप से स्वीकार करते हैं। वे इन दोनों के बीच में अंतर या ऐसा नहीं कि कोई सा भी काम ऊपर ज़्यादा अच्छा है या कोई उससे कम है, इस चीज़ को गाँधी जी नहीं देखते थे। तो यही गाँधी जी का दो आप डाल दीजिएगा कि गाँधी जी नाई और वकील के श्रम की कीमत और महत्ता को समान रूप से स्वीकार करते हैं। तो सर्वोदय की दो विशेषताएं गाँधी जी के अनुसार लिख दीजिएगा। अब सर्वोदय के विभिन्न आयाम हैं उसको देखते हैं। जैसे सर्वोदय, सर्वोदय सर्वोदय के आयाम, सर्वोदय के आयाम। इसी में अब देखिए आर्थिक आयाम हो गया, आर्थिक आयाम, सामाजिक आयाम, सामाजिक राजनीतिक आयाम, सामाजिक राजनीतिक, धार्मिक, धार्मिक और नैतिक, नैतिक आयाम। यही इतना आपको सर्वोदय में इस पॉइंट को अगर आप याद रखिएगा तो ये लिखना बहुत आसान हो जाएगा। और इस आर्थिक आयाम में अब हम लोग ट्रस्टीशिप की अवधारणा पे चर्चा करते हैं कि ट्रस्टीशिप की अवधारणा क्या है गांधी जी के अनुसार। और ये परीक्षा में सपोज अगर अलग से आ गया तो आपको थोड़ा बहुत हिंट, थोड़ा बहुत जैसे इंट्रोडक्शन वगैरह लिख के तुरंत ट्रस्टीशिप पे चले आना है। अगर आप सर्वोदय से ही शुरुआत कर दें कि गांधी जी के सर्वोदय की अवधारणा के पीछे ही ट्रस्टीशिप का सिद्धांत है, यानी सर्वोदय के आर्थिक आयाम के अंतर्गत ट्रस्टीशिप की अवधारणा है। सामाजिक आयाम को देख लें तो यहीं पे वर्ण एवं जाति की बात करते हैं गांधी जी, उसमें जो उनका विचार है या उनका दर्शन है उसके परिप्रेक्ष्य में, सामाजिक परिप्रेक्ष्य में, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में अगर देखें तो राम राज्य की बात करते हैं। धार्मिक और नैतिक वाले में देख लें तो वे आ, हिंसा का विरोध करते हैं, यानी अहिंसा की बात करते हैं। तो यही सब है, यही सब आपके एग्जाम में तोड़ तोड़ के पूछा है। ट्रस्टीशिप भी अगर पूछेगा तो अलग से आपको करना नहीं है, सर्वोदय के भीतर ही, सर्वोदय के आयाम में ही वो समाहित है। सामाजिक में भी वही है, वर्ण एवं जाति से संबंधित जो प्रश्न आ चुका है वो इसके भीतर ही है। तो इस इन आयामों को अगर हम समझ लें तो लगभग गांधी जी का जो प्रश्न पूछने की जो संभावनाएं हैं वो यहाँ से, यहीं से हम अपना कंटेंट लिख ले लेंगे। जो परीक्षा में आने योग्य प्रश्न होगा वो यहाँ से उठा लेंगे, बस आपको समझने की आवश्यकता है। आर्थिक में ट्रस्टीशिप आएगा तो अब हम ट्रस्टीशिप पे बात करते हैं। अब आर्थिक आयाम के अंतर्गत ही हम ट्रस्टीशिप की अवधारणा को समझते हैं। ट्रस्टीशिप, ट्रस्टीशिप की अवधारणा, तो इसमें क्या है कि गांधी जी ने अपने आर्थिक न्याय अर्थात आर्थिक विषमता को समाप्त करने के लिए ट्रस्टीशिप की अवधारणा का प्रतिपादन करते हैं, जिसमें गांधी जी ने यह कहा है कि जो पूंजीपति हैं वे अपनी आवश्यकता के अनुरूप ही धन संपत्ति का उपयोग करेंगे और जो उनकी अतिरिक्त संपत्ति है उसे अपनी धरोहर न समझ के समाज के लिए कल्याण का काम करेंगे, यानी उनकी जो अतिरिक्त संपत्ति है उसका उपयोग समाज के हित में करना है। यही ट्रस्टीशिप की अवधारणा है गांधी जी का।
बता देना है कि ट्रस्टीशिप की अवधारणा गांधी जी के सर्वोदय के आर्थिक विचारों के अंतर्गत आता आता है। इसमें गांधी जी ने आर्थिक न्याय के प्रतिपादन के लिए ट्रस्टीशिप की अवधारणा प्रतिपादित की है, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि जो पूंजीपति हैं वे अपने अतिरिक्त संपत्ति का या पूंजीपति अपनी आवश्यकता के अनुसार ही अपनी संपत्ति का उपयोग करेंगे और जो उनकी अतिरिक्त संपत्ति है वे उसे अपना धरोहर न समझ के उसका उपयोग समाज के हित में करेंगे। इतना ही ट्रस्टीशिप में लिख देना है। आप चाहें तो इसको लाइन में लिख लीजिए। इसके बाद बताइए कि इसका आशय है, यानी ट्रस्टीशिप का आशय है कि जो पूंजीपति हैं वे अपने संपत्ति का केवल संरक्षक के रूप में, संरक्षक के रूप में काम करेंगे। जो पूंजीपति हैं, जो उनकी अतिरिक्त संपत्ति है, अतिरिक्त संपत्ति के संरक्षक, संरक्षक के रूप में ही कार्य करेंगे। इस प्रकार ट्रस्टीशिप की अवधारणा के पीछे अपरिग्रह की अवधारणा विद्यमान है। अपरिग्रह, अपरिग्रह का मतलब धन संपत्ति का संचय नहीं करना। तो इस प्रकार ट्रस्टीशिप की अवधारणा के पीछे अपरिग्रह की अवधारणा विद्यमान है। ये इतना चर्चा कीजिए। उसके बाद बताइए कि जिस प्रकार ईश्वर का जो ईश्वर, ईश्वर प्रदत्त यानी जो ईश्वरीय संपत्ति है, जैसे कि जल हो गया, प्रकाश हो गया, वायु हो गया, वो सभी के लिए समान रूप से उपयोग में आते हैं। उसी प्रकार भोजन, वस्त्र आदि जो भौतिक संपत्ति है वो भी सभी के लिए समान रूप से उपयोग में होने चाहिए। ये बताइए, ताकि ये भी बता दीजिए कि ताकि भोजन एवं वस्त्र आदि को किसी के शोषण का हथियार बनाना गलत है। इससे समाज में हिंसा, क्रांति, रक्तपात हो सकता है। अतः ट्रस्टीशिप की अवधारणा सर्वोदय समाज की स्थापना के लिए की गई है। यही ट्रस्टीशिप की अवधारणा है। अब इसको थोड़ा विश्लेषण करते हुए ये बता दीजिएगा कि यदि अगर पूंजीपति अपनी अतिरिक्त संपत्ति का उपयोग समाज के हित में ना करना चाहे तो, अगर वो अपनी संपत्ति का ही इस्तेमाल समाज के हित में नहीं करेगा तो क्या करना होगा? तब गांधी जी कहते हैं, तब गांधी जी कहते हैं हृदय परिवर्तन की बात। हृदय परिवर्तन, यही हृदय परिवर्तन सत्याग्रह में में भी जो पापी है उसके लिए किया जाता है और जो सर्वोदय में ट्रस्टीशिप का सिद्धांत है उसमें पूंजीपतियों के लिए किया गया है। तो गांधी जी वो कहते हैं कि अगर पूंजीपति अपनी अतिरिक्त संपत्ति का उपयोग समाज के हित में नहीं करता है तो हृदय परिवर्तन का सहारा लेना है। तो अब इसी को बढ़ाते हुए गांधी जी कहते हैं कि पूंजीपति भी ईश्वरीय अंश हैं, यानी ईश्वरीय उपज है, ईश्वर के ही अंश है वो, अतः उनमें भी सत्य का अंश मौजूद है, ईश्वरीय अंश मौजूद है, अतः पूंजीपतियों का हृदय परिवर्तन किया जा सकता है।
यही गांधी जी के ट्रस्टीशिप का मूल बिंदु है। तो वो हृदय परिवर्तन के माध्यम से पूंजीपतियों का जो अतिरिक्त संपत्ति है उसका उपयोग समाज में करने की बात करते हैं। तो ये पूंजीपति, अगर कोई पूंजीपति अपनी अतिरिक्त संपत्ति का उपयोग समाज में, समाज के लिए ना करे तो उसके हृदय परिवर्तन की बात करते हैं। और इसी हृदय हृदय परिवर्तन के माध्यम से वो चाहते हैं कि पूंजीपतियों का हृदय परिवर्तन हो जाए और वे अपनी अतिरिक्त संपत्ति का उपयोग समाज के हित में करना शुरू कर दें। यही इतनी कहानी है इसकी। अब थोड़ा ये बता देना है कि गांधी जी ट्रस्टीशिप की अवधारणा के लिए दो, जो दो सहारा लेते हैं या दो अवधारणा बताते हैं। एक तो नैतिक, नैतिक अवधारणा, नैतिक अवधारणा और दूसरा भौतिक अवधारणा, भौतिक अवधारणा। नैतिक वाले में गांधी जी ये कहते हैं कि चूंकि सभी कुछ ईश्वर का है और ईश्वर से ही प्राप्त होता है, अतः सभी को, सभी को जो संपत्ति है या संपत्ति है उसके समान उपयोग का अधिकार है। ऐसा नहीं कि किसी के पास बहुत ज़्यादा मात्रा में संपत्ति हो जाए और उसकी जो संपत्ति है दूसरों के लिए वंचना का हो जाए, वंचना का भावना हो जाए, जैसे कोई बहुत अमीर हो जाए या कोई बहुत गरीब हो जाए, तो ये स्थिति उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। तो वही गांधी जी नैतिक आधार पे कहते हैं कि सब कुछ तो ईश्वर का है और ईश्वर द्वारा ही प्रदत्त है, ईश्वर से ही प्राप्त है, अतः जो उत्पादन का साधन है या जो समा, जो उत्पादन का साधन है उस पे सभी को समान रूप से हक है। यही ट्रस्टीशिप की अवधारणा का नैतिक रूप से वो समर्थन करते हैं। अब भौतिक आधार पर भी बता दीजिए कि चूंकि जो, जो धन संपत्ति है उसका जो स्वामित्व है, उसका जो प्रबंधन है, प्रशासन है, वो कुशल और सुयोग्य व्यक्ति के हाथ में होगा, यानी पूंजीपतियों के हाथ में होगा। तो भौतिक आधार पर देखिए गांधी जी क्या कहते हैं कि चूंकि धन संपत्ति का स्वामित्व, प्रबंधन, प्रशासन ये कुशल सुयोग्य अनुभवी व्यक्तियों के हाथ में होगा, अतः उत्पादकता और लाभकारिता प्रभावित नहीं होगी, यानी उत्पादन और लाभ पे समाज के सभी वर्गों का अधिकार होगा। तो यही गांधी जी भौतिक आधार पर इसे जायज ठहराते हैं। और जब उत्पादन और लाभ पे सभी व्यक्तियों का समान रूप से अधिकार होगा तो इस प्रकार सभी को आ, समान रूप से आ, आ, जो आर्थिक आ, जो आर्थिक लाभ है वो प्राप्त होगा। इस प्रकार आ, इस स्थिति से हिंसा या वर्ग संघर्ष जो मार्क्स बात करता है उसकी स्थिति नहीं बनेगी और समाज में शांति कायम रहेगी। यही गांधी जी के ट्रस्टीशिप की अवधारणा है। तो आप इतनी बातों को लिखेंगे, उसके बाद जब इसका निष्कर्ष लिखना हो ट्रस्टीशिप के लिए, पूरे के लिए नहीं, ट्रस्टीशिप का अगर निष्कर्ष लिखना हो तो लिख दीजिएगा कि इस प्रकार गांधी जी सर्वोदय समाज की बात करते हैं और उसमें आर्थिक समानता लाने के लिए ट्रस्टीशिप की बात करते हैं। हालांकि अभी तक यह लक्ष्य हासिल नहीं किया गया है, लेकिन आने वाले समाज के लिए आदर्श के रूप में मौजूद है।
ये इतना लिख दीजिएगा और इस दिशा में पूरे विश्व आर्थिक आधार पर विश्व शांति की बात कर सकते हैं। बस, तो ट्रस्टीशिप की अवधारणा इतनी ही है। आपको थोड़ा-थोड़ा गांधी जी में कुछ पॉइंट याद करना है, इतना अगर याद करना हो बहुत कुछ भूल जाएंगे, तो ये इतना ध्यान में रखिएगा। अब गांधी जी के सामाजिक आयाम के अंतर्गत जाति और वर्ण पर चर्चा करते हैं, और जाति और वर्ण पर चर्चा करने के बाद उनका जो राजनीतिक विचार है राम राज्य, उस पर देख लीजिएगा, मैं नोट्स फेसबुक पेज पर डाल दूंगा, वो बहुत आपको, बहुत आपके लिए उपयोगी नहीं है। राम राज्य हो या फिर धर्म के आधार पे सर्वधर्म समभाव और नैतिक में सत्य और अहिंसा, तो नैतिकता के आधार पर जो सत्याग्रह है उसको आप चर्चा कर लीजिएगा, अहिंसा उसमें पढ़ा दिया भी। तो यही आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, नैतिक इत्यादि जो कारक हैं वही आपको गांधी जी वाले टॉपिक में याद रखना है। और गांधी जी का नाम हमेशा गांधी जी लिखना है, गांधी नहीं लिखना है, तो ये इतना ध्यान रखिएगा। अब हम गांधी जी के वर्ण और जाति पे चर्चा करते हैं कि उनके क्या विचार थे, क्योंकि ये प्रश्न परीक्षा में आ भी चुका है, तो वर्ण और जाति पे चर्चा करते हैं। व्यवस्था को देखते हैं कि वर्ण व्यवस्था पे गांधी जी ने अपने क्या विचार दिए हैं, क्योंकि वर्ण व्यवस्था से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। वर्ण व्यवस्था और जाति, वर्ण व्यवस्था और जाति, इससे संबंधित प्रश्न आ चुका है, तो आपको इस प्रश्न पे अभी तैयारी करके जानी चाहिए ताकि अगर अगली बार आ जाए तो आप उसका उत्तर लिख सकें। तो वर्ण व्यवस्था चूंकि यह भी तो गांधी जी के जो सर्वोदय है उसके सामाजिक आयाम में चला आता है, तो ये ध्यान रखिएगा जब भी सामाजिक और सांस्कृतिक संबंधित प्रश्न पूछे तो इस पे वर्ण व्यवस्था पे चर्चा कीजिएगा। इसके अलावा सामाजिक संदर्भों में गांधी जी अस्पृश्यता का अंत, सामाजिक समानता और न्याय की बात करते हैं, साथ ही वो बुनियादी शिक्षा की भी बात करते हैं। तो वर्ण व्यवस्था पर देखिए कि वर्ण व्यवस्था पे कैसे हमें लिखना है, तो हमें बता देना होगा कि गांधी जी वर्ण व्यवस्था को हिंदू धर्म का अनिवार्य अंग मानते थे। वे इससे धर्म का आविष्कार और सत्य की खोज का परिणाम मानते थे। वे वर्ण व्यवस्था को धर्म का आविष्कार, धर्म का आविष्कार और सत्य की खोज, सत्य की खोज का परिणाम मानते थे। वर्ण व्यवस्था का आशय, वर्ण व्यवस्था का आशय बता देना है। वर्ण व्यवस्था का आशय व्यवसाय मूलक विभाजन पर आधारित सामाजिक संगठन से है या सामाजिक संगठन से था। तो वर्ण व्यवस्था का आशय बता देना है। सबसे पहले हमें यह बता देना है कि वो इसे हिंदू धर्म का अनिवार्य अंग मानते थे। उसके बाद ये बता देना है कि वे इसे धर्म का आविष्कार या सत्य की खोज का परिणाम मानते थे। अब हमें वर्ण व्यवस्था का आशय बता देना है कि समाज में जो व्यवसाय था <coughs> सॉरी, या व्यवसाय मूलक, व्यवसाय मूलक विभाजन पर आधारित सामाजिक संगठन से था। इसके अलावा आगे बता देना है कि गांधी जी अपनी एक पत्रिका, जो उनका मैगजीन था हरिजन, हरिजन, तो गांधी जी हरिजन में कहते हैं कि हर एक को अपने कर्तव्य के रूप में, कर्तव्य के रूप में अपने पुरखों का व्यवसाय या अपने जो पुरखों का जो कार्यकलाप है वहाँ तक करना चाहिए जहाँ तक वह आधारभूत नैतिकता का विरुद्ध ना हो या विरोध ना हो, विरोध में ना हो। हर एक को अपने पुरखों के कार्यकलाप को वहाँ तक करना चाहिए जहाँ तक आधारभूत नैतिकता का विरोध ना हो, विरुद्ध ना हो, जहाँ तक आधारभूत नैतिकता के विरुद्ध में ना हो। तो ये हरिजन का जो गांधी जी का जो हरिजन में गांधी जी ने वर्ण व्यवस्था पर अपने विचार दिए थे उसको कोट कर सकते हैं। उसके बाद हमें बता देना है पैराग्राफ छोड़ के कि इस प्रकार गांधी जी सामाजिक संदर्भों में वर्ण व्यवस्था को स्वीकार करते हैं और वर्ण व्यवस्था से उनका आशय समानता से है। गांधी जी, गांधी जी जाति, वर्ग या धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार के विभाजन से, विभाजन का विरोध करते हैं। उनका कहना है कि ये जो विभाजन है वो कृत्रिम है, वो व्यक्तियों के स्वार्थ पूर्ति का साधन है और जब तक इसका विनाश नहीं होगा तब तक समाज में संतुलन या धर्म का शासन स्थापित नहीं हो पाएगा। तो इसकी चर्चा करनी है। उसके बाद और भी बताना है हमें अगले पैरा में कि गांधी जी यद्यपि सामाजिक संदर्भों में वर्ण व्यवस्था के समर्थक थे, लेकिन वे जाति व्यवस्था, अस्पृश्यता के विरोधी थे। वे इसे सिर्फ आजीविका के संदर्भ में या व्यक्ति का जो सामाजिक कर्तव्य था उसके संदर्भ में देखते थे। यानी व्यक्ति को अगर आजीविका की प्राप्ति करनी हो, आजीविका या जो उसका व्यवसाय था उस संदर्भ में गांधी जी वर्ण व्यवस्था को स्वीकार करते हैं। बस इतना ही। अब देखिए हम गांधी जी के इस वर्ण व्यवस्था से तीन बातें निकाल सकते हैं। तो तीन बातों का आप उल्लेख कीजिए कि सबसे पहला ये होगा, सबसे पहले में ये डालिए कि गांधी जी इस प्रकार सभी व्यवसायों एवं कार्यों में समानता स्थापित करते हैं। सभी प्रकार के जो व्यवसाय थे और कार्य थे उनमें गांधी जी समानता की बात करते हैं। वे वे इसमें किसी भी प्रकार के ऊंच नीच, उत्कृष्टता या निकृष्टता के भावना के विरुद्ध थे। वे धर्मों द्वारा दी गई जो श्रेणीगत पदानुक्रम था उसका विरोध करते हैं। यानी जो दिया गया है ऊंच और नीच का भेद, वो उसका विरोध करते हैं गांधी जी। तो गांधी जी व्यवसाय या कार्यों, अलग-अलग जो व्यवसाय थे, अलग-अलग जो कार्य थे, आ, उस, उसके, उसमें समानता की बात करते हैं।
समानता की बात करते हैं। वे किसी भी प्रकार के ऊंच नीच या उत्कृष्टता निकृष्टता की भावना का विरोध करते हैं। तो पहला ये हो गया पहली बात। दूसरी बात ये हो गई गांधी जी की वर्ण व्यवस्था की कि व्यक्ति को अपनी आजीविका की प्राप्ति के साधन, यानी परंपरागत जो उसका व्यवसाय था, परंपरागत व्यवसाय या जो उसका आनुवांशिक कार्य था जो पिता से वो सीखता था, उसमें आजीविका की प्राप्ति, आजीविका की प्राप्ति या सामाजिक कर्तव्य के रूप में इसे स्वीकार करना है। परंपरागत व्यवसाय के संदर्भ में गांधी जी ये कहते हैं कि हर व्यक्ति को अप, अपने सामाजिक कर्तव्य के रूप में या आजीविका प्राप्ति के साधन के रूप में वर्ण व्यवस्था को स्वीकार करना है। तीसरा ये था कि गांधी जी जो विभिन्न प्रकार के कार्य थे या व्यवसाय थे उसमें से जो लाभ प्राप्त होता था उसकी समानता की बात भी करते हैं, ताकि किसी व्यक्ति की सामाजिक प्रतिष्ठा में कमी नहीं आए। ऐसा नहीं कि किसी कार्य से किसी को बहुत ज़्यादा पैसा मिले और वही कार्य कोई और करे तो कम पैसा मिले। यानी सपोज किसी का व्यवसाय ए है, किसी का व्यवसाय बी है, तो इन दोनों को इन दोनों का जो लाभ है वो समान होना चाहिए। ये इसी की बात गांधी जी करते हैं। ऐसा नहीं कि इनको अति बहुत ज़्यादा पैसा मिल जाए जिससे इनकी सामाजिक प्रतिष्ठा ज़्यादा हो जाए और इनकी कम हो जाए। तो सामाजिक प्रतिष्ठा में भी समानता की बात करते हैं गांधी जी। तो ये लिखिएगा तीसरे पॉइंट में कि गांधी जी विभिन्न प्रकार के व्यवसायों एवं कार्यों में कार्यों को करने से जो प्राप्त लाभ है उसमें समानता की बात करते हैं, ताकि किसी व्यक्ति की सामाजिक प्रतिष्ठा में कमी ना हो। इस प्रकार गांधी जी की वर्ण व्यवस्था की अवधारणा में कीमत और प्रतिष्ठा की अवधारणा भी विद्यमान है। इसकी चर्चा कीजिएगा, कीमत और प्रतिष्ठा, कीमत और प्रतिष्ठा, कीमत और प्रतिष्ठा की समानता या अवधारणा भी उसमें निहित है, ये लिख दीजिएगा। अब देखिए एक सवाल ये भी उठता है कि फिर गांधी जी वर्ण व्यवस्था को क्यों मानते हैं, इसका सपोर्ट क्यों करते हैं? तो उसमें भी तीन कारण हैं। आपको ये कारण ये बता देना है कि गांधी जी इसलिए वर्ण व्यवस्था का समर्थन करते हैं कि जो जो वंशानुगत कार्य पे आधारित जो पेशा था, अगर पिता से अगर जो वंशानुगत कार्य के आधार पे जो पेशा था अगर कोई व्यक्ति करता है तो वो बहुत ही सरलता से कर सकता है। अपने पिता या अपने पूर्वजों या पुरखों के अनुभव का प्राप्त कर वो उस कार्य को सरलतापूर्वक कर सकता है। इससे उसे आजीविका की प्राप्ति में आसानी होगी और समय का बचत होगा, और जो यह समय समय बचेगा उसका इस्तेमाल व्यक्ति अपने आध्यात्मिक उत्थान में कर सकता है। तो यही गांधी जी का वर्ण व्यवस्था के सपोर्ट करने के पीछे का लॉजिक था।
कि वंशानुगत कार्य को करने में व्यक्ति जल्दी से, आसानी से अपने जो रोजगार है उसको बढ़ा सकता है, क्योंकि पुरखों का जो अनुभव है वो मिल जाता है। दूसरा ये है, वर्ण व्यवस्था को समर्थन करने के पीछे जो गाँधी जी का दूसरा कारण था कि अगर समाज का में कोई व्यक्ति अपने जो परंपरागत कार्य है या पैतृक कार्य है उसको त्यागेगा तो किसी भी कार्य विशेष के प्रति अत्यधिक प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। पैतृक कार्य को त्यागने के पीछे के बाद संघर्ष एवं प्रतिस्पर्धा, संघर्ष, प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष की स्थिति उत्पन्न होगी। इससे समाज में वैमनस्य एवं कटुता की वृद्धि होगी, बेरोजगारी की भावना बढ़ेगी। अतः समाज में वर्ण व्यवस्था के होने से इनका, इनका उद्भव नहीं होगा और समतामूलक समाज की स्थापना होगी या समाज में शांति बनी रहेगी। और तीसरा, वर्ण व्यवस्था के पीछे का जो लॉजिक था कि इससे सामाजिक संतुलन बना रहेगा, सामाजिक संतुलन बना रहेगा। तो ये तीन मेन जो कारण था जिसकी वजह से गांधी जी वर्ण व्यवस्था का समर्थन करते हैं। तो इन तीनों कारणों का भी उल्लेख कर दीजिएगा। सामाजिक संतुलन। अब देखिए एक बात और है कि जब वर्ण व्यवस्था का समर्थन करते हैं तो वर्ण व्यवस्था और जाति में क्या अंतर है। तो गांधी जी इन दोनों के बीच में भी वो कहते हैं कि वर्ण व्यवस्था नैतिक है जबकि जाति व्यवस्था अनैतिक है। पहला उनका यही था, अनैतिक, वर्ण व्यवस्था नैतिक, वर्ण व्यवस्था नैतिक है जबकि जाति व्यवस्था अनैतिक है। दूसरा, जो वर्ण व्यवस्था है वो श्रम विभाजन पर आधारित है, श्रम विभाजन पर आधारित है, जबकि जाति व्यवस्था शोषण एवं अन्याय पर आधारित है, शोषण और अन्याय पर आधारित है। तो यही वजह है इन दोनों में अंतर का, अंतर की पहला बोलते हैं कि वर्ण व्यवस्था नैतिक है जबकि जो जाति व्यवस्था है अनैतिक है। श्रम विभाजन, वर्ण व्यवस्था में श्रम विभाजन की स्थिति है और जो जाति व्यवस्था है उसमें शोषण है, अन्याय है, ऊंच नीच की भावना है, उत्कृष्टता निकृष्टता की भावना है। इसके अलावा जो तीसरा था <coughs> सॉरी, गांधी जी का ये कहना था कि वर्ण व्यवस्था तो चार है, वर्ण व्यवस्था चार है, जबकि जो जातियां हैं वो अनेक हैं, जातियां अनेक हैं और इन जातियों में परस्पर वैमनस्य की भावना है, ऊंच नीच की भावना है, इससे सामाजिक नियम का उल्लंघन होता है। तो इन वजहों से गांधी जी वर्ण व्यवस्था का समर्थन करते हैं, लेकिन जाति व्यवस्था का वो विरोध करते हैं। यही गांधी जी का सामाजिक संदर्भ में वर्ण व्यवस्था और जाति पर उनकी जो उन, उनका जो विचार है वो यही है। वर्ण व्यवस्था का मेन वजह गांधी जी के समर्थन का है कि वे इसे मात्र आजीविका की प्राप्ति के साधन के रूप में ही देखते हैं। वर्ण व्यवस्था को गांधी जी मात्र आजीविका की प्राप्ति सरलता तरीके से हो इसी रूप में वो देखते हैं, जबकि वो वो जाति का विरोध करते हैं। यही इतना आपको लिखना है। लास्ट में एक आपको निष्कर्ष लिख देना है कि इस प्रकार गांधी जी अपने सामाजिक संदर्भ में या सर्वोदय समाज की स्थापना के लिए एक समतामूलक समतामूलक या आदर्श समाज की आदर्श समाज की स्थापना या आदर्श समाज के निर्माण के पीछे का अपना दर्शन देते हैं। यह दर्शन सर्वजन हिताय और सर्वजन सुखाय की भावना पर आधारित है। तो ये इतना आप लिख के इसको एंड कर दीजिए। तो यही वर्ण व्यवस्था और जाति पर गांधी जी का विचार था। तो इसमें हम लोगों ने देखा कि गांधी जी कैसे इसे हिंदू धर्म का अनिवार्य अंग मानते हैं, धर्म का आविष्कार और सत्य की खोज का परिणाम मानते हैं। उसके बाद हमें वर्ण व्यवस्था का आशय बता देना है, वर्ण व्यवस्था का आशय बता देना है। उसके बाद थोड़ा इस पर इसी को बढ़ा देना है निष्कर्ष के रूप में। आशय के बाद आप हरिजन पत्रिका में गांधी जी का जो वर्ण है, वर्ण व्यवस्था पे जो उनकी राय है या वर्ण धर्म के बारे में दिया गया है उसकी चर्चा कर दीजिएगा। उसके बाद बता दीजिए कि गांधी जी का जो वर्ण व्यवस्था है वो सामाजिक समानता पर आधारित है, उसकी चर्चा कर दीजिएगा। फिर तीन बातों की चर्चा कीजिएगा कि विभिन्न प्रकार के कार्य और व्यवसाय में समानता की बात है, तो तीन बात ये हो गई। उसके बाद गांधी जी के वर्ण व्यवस्था को समर्थन करने का भी तीन कारण था, उसकी चर्चा कर दीजिएगा। उसके बाद वर्ण एवं जाति में जो अंतर है वो भी तीन, इनकी चर्चा कीजिए। उसके बाद निष्कर्ष डाल दीजिए, निष्कर्ष। तो ये इस तरीके से फॉर्मेट बना वर्ण एवं जाति पे गांधी जी का विचार। तो यही इतना है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने गांधी जी के तीन महत्वपूर्ण जो टॉपिक जो परीक्षा से संबंधित है, जो सत्याग्रह है, ट्रस्टीशिप है, वर्ण एवं जाति पे गांधी जी की विचार है, उस पे चर्चा किया है। और राजनीतिक क्षेत्र में जो राम राज्य है उस पे सवाल शायद जीएस के पेपर में आने की संभावना ना हो, लेकिन फिर भी इसका जो रिटर्न है वो मैं डाल दूंगा, वो देख लीजिएगा। उसके बाद गांधी जी से संबंधित प्रश्न इतने ही पूछे जाने की संभावना हो सकती है। तो आप इनको अच्छे से देख लीजिएगा और आपके पास अगर फिर भी कोई प्रश्न हो तो बताइए, उस पर भी फिर चर्चा मैं कर दूंगा। गांधी जी से संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, उस पर चर्चा करता हूँ। आप सभी को इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार।